नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel. जौनपुर जिले के बाहुबली नेता पूर्व सांसद धनंजय सिंह अपनी पत्नी को जिला पंचायत अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठाने के लिए तैयारी शुरू किए थे, लेकिन बाहुबली पूर्व सांसद धनंजय सिंह पर पुलिस ने निगाह पहले से ही दौड़ा रखी थी, जिसके चलते मंगलवार को बाहुबली पूर्व सांसद धनंजय सिंह के पैतृक गांव बंसफा में पुलिस ने उनके आवास पर दबिश दे दिया। हालांकि इस दबिश में पुलिस को खाली हाथ का सामना करना पड़ा। पुलिस ने लेकिन वहां पर पीएसी का पहरा लगा दिया है। आपको बता दें कि बाहुबली पूर्व सांसद धनंजय सिंह के घर से 100 मीटर की दूरी पर डेढ़ सेक्शन पीएसी के जवान निगरानी कर रहे हैं। पूर्व सांसद के घर की ओर जाने वाले सभी मार्गों पर पीएसी के जवान पैनी निगाह से पहरा दे रहे हैं और अपनी निगाहें बनाए हुए हैं। वहीं आपको बता दें कि खूटन थाने में बाहुबली पूर्व सांसद धनंजय सिंह और उनके करीबी एमएलसी ब्रजेश सिंह प्रिंसू सहित कई समर्थकों के खिलाफ कोविड महामारी अधिनियम के तहत पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है। आरोप है कि वह सामाजिक दूरी के नियमों की अनदेखी करते हुए अपने समर्थकों के साथ जिला पंचायत सदस्यों से संपर्क करने निकले थे। आपको बता दें कि इस बार जिला पंचायत चुनाव में बाहुबली धनंजय सिंह की पत्नी श्रीकला धनंजय ने भारी मतों से चुनाव में जीत दर्ज किया है और अब बाहुबली पूर्व सांसद धनंजय सिंह फिर से अपना खोया हुआ वर्चस्व पाने के लिए अपनी पत्नी श्रीकला को जिला पंचायत अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठाना चाहते हैं। धनंजय सिंह अब जिले के जीते हुए जिला पंचायत सदस्यों से संपर्क कर रहे हैं ताकि वह अपनी पत्नी को पंचायत अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठा सकें, लेकिन अब धनंजय सिंह पर पुलिस की निगाह टेढ़ी हो गई है। आपको बता दें कि मंगलवार को आला अधिकारियों के निर्देश पर पूर्व सांसद धनंजय सिंह के आवास के बाहर उनतालीस वाहनी पीएसी की डेढ़ सेक्शन टुकड़ी को तैनात कर दिया गया है। पीएसी के वाहन जवान घर से 100 मीटर की दूरी से निगरानी कर रहे हैं। उन्हें यह निर्देश दिया गया है कि जैसे ही बाहुबली पूर्व सांसद धनंजय सिंह की भनक लगे तत्काल सूचना दी जाए। आपको बता दें कि धनंजय सिंह एक बार फिर से फरार हैं, वहीं पुलिस उनकी तलाश में है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।